हें दोस्तों मेरा नाम जोत्र पार्टी आप देख रहे हैं शेरिंगट आज के इस वीडियम बात करने वाले हैं कि वाटसेप के एक नए बीटा अपडेट के बारे में यह बीटा अपडेट यह है कि अब आडमेंज शूस कर सकते हैं कि कौन-कौन ग्रूप के अंदर मेसेज रिपलाई कर सकता है अब आडमेंज के पास आगए और भी जादा पावर अपने ग्रूप के लिए तो यह पूरे तरह से वाटसेप को बदल देगा तो इस वीडियम देखते हैं क्या यह फीचर और यह कैसे बदल देगा वाटसेप को अगर आपने अभी तक मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटा-फट कर लिजे शेरिंगट को सब्सक्राइब क्यूंकि मैं लाता हूँ आपके लिए ऐसी टेक वीडियो से डेली वाटसाप यह अपडेट बहुती स्टोरी लाँच कर रहा है हम बीटा यूजर्स के लिए भी लेकिन यह अपडेट एंड़ोड के लिए आजा जाएगा और कल आएगा Windows और iOS यूजर्स के लिए तो यह अपडेट होगा कि admin आप सेलेक कर सकते हैं कि कौन-कौन group के अंदर message कर सकता है अगर admin ने चूज कर दिया कि सिर्फ admin से group के अंदर message कर सकते हैं तो कोई भी जो भी और members होगा वो message नहीं कर पाएगा group के अंदर अगर आप एक group admin है तो आप जब group के settings में जाएंगे आपको वाँ पे एक और नया बटन दिखाए जाएगा जो की होगा send messages जैसे आप उसके पर click करेंगे आपको पूछेगा कि messages कौन-कौन send कर सकता है सारे members send कर सकते हैं या फिर सिर्फ admin ही send कर सकते हैं अगर आप इस option को tick कर देते हैं तो सारे admin सी message send कर देगी और आप जैसे इस option को tick करेंगे group के अंदर एक आजाएगा notification कि आपने ये feature on कर दिया है जब ये feature testing में था तब इसका cool down period था 72 hours यानि कि अगर आपने कोई भी change किया as send messages के अंदर तो आप 70 गंटों के लिए आप इसे चीन नहीं कर सकते दे लेकिन WhatsApp ने जब ये feature roll on किया तब उनने time limit बिल्कुल हटा दिया था तो ये आप लोगों के लिए बहुत ही खुशी की बात है लेकिन इससे थोड़ी से security compromise हो जाएगी ये feature बहुत ही मिलता जूलता है टेलिग्राम के एक feature से टेलिग्राम में भी ऐसा same feature है इसे वहां कहा आ जाता है पब्लिक चैनल तो हम कहा सकते हैं कि WhatsApp ने बहुत ही important feature लाया है टेलिग्राम से copy करने पर copy करने का कोई मतलब नहीं है WhatsApp बहुत ही बड़ा है टेलिग्राम से तो देखते हैं इस feature कैसे चलेगा WhatsApp के अंदर अब हम बात कर लेते हैं बाकी members की जो की admin नहीं है जो की हैं आम members उनके लिए कैसा होगा layout अगर आप एक member है तो आपके लिए जो message आप जहां type करते थे जहां इमोरिस का button था जहां text का button था वो पूरा का पूरा tab भी गाया हो जाएगा तो आप आप सिर्फ message read कर पाएंगे आप message type नहीं कर पाएंगे इससे आपको लगेगा WhatsApp बहुत बोरी हो जाएगा लेकिन इससे जो हम admin से हम अपना data control कर सकते हैं इतका एक example WhatsApp ने दिया कि अगर आप group के admin है और आपने अपने group का link share कर दिया है बहुत सारे नहीं जानते हैं लेकिन वो कुछ message नहीं कर पाएंगे इससे आपके group के अंदर spam नहीं होगा और कोई भी अंजाना आदमी आपके group के अंदर message नहीं कर पाएगा इससे हमें WhatsApp के अंदर बहुत ही security मिल जाती है तो यह पूरी तरह से बदल देगा WhatsApp को WhatsApp बहुत ही दिनों से काम कर रहा है WhatsApp groups के उपर इसके पहले भी उसमें बहुत सारे features लाए थे WhatsApp group के लिए मैंने उसके उपर एक वीडियो बनाया था अगर आपने वाभी तक नहीं देख रहा है तो मैं I button में link दे रहा हूं उससे please देख लीजिए आपको समझ जाएगा कि WhatsApp कितना focus करने वाले आगे जाके WhatsApp groups के उपर और बहुत सारे features आने वाले WhatsApp groups के लिए उसमें से ये एक होगा बहुत ही important feature आपके जो WhatsApp group के admin है यह select कर सकते हैं कौन-कौन admin message कर सकते हैं group के अंदर या सारे admin message कर सकते हैं group के अंदर और अगर आपको message करना है group के अंदर तो आपको बनना होगा admin तो यह दे देता है बहुत सारी नए ताका दे admin को तो अब इसी में भलाई है किया बन जाए अपने WhatsApp ग्रूप के अड़ में तब ही आप मेसेज कर पाएंगे अपने WhatsApp ग्रूप के अंदर तब तक के लिए अपने लाइफ को एंजोई करें